Hello everyone, welcome to abhipedia. Abhipedia के इस, uh, सुनहरे मंच पे, गोल्डन प्लेटफॉर्म पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखिए AVERAGE PART -2, ठीक है, चलिए करते हैं इसको। पहला question is in a family the average age of father and mother is 35 years. मतलब आपको क्या कहना चाह रहा है वो, father plus mother divided by 2 is equal to 35। तो फादर प्लस मदर की जो कंबाइंड एज है बेटा कितनी होगी, 70 साल होगी। और the average age of father mother and their only son, मतलब father plus mother plus son, इनकी जो एवरेज है एज है मेरे पास वो है बेटा 27 साल। क्लियर? तो father plus mother plus son कितना होगा, 81 ईयर्स होगा। तो आपसे क्या पूछ रहे हैं, the age of their son, तो सन की एज कितनी होगी, साफ साफ पता चल रहा है 81 minus 70 is equal to 11 years. तो option number B is the right answer. Is that clear? So that was very important and easy question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ रहा हूँ बेटा। The average age of husband and wife who were married 4 years ago was 25 years. तो हस्बैंड प्लस वाइफ की एवरेज एज कितनी है मेरे पास, average age of husband and wife who were married 4 years ago was 25 years, यानी 25 ईयर डन, 25 ईयर। इसका मतलब अगर मैं इनकी कंबाइंड एज की बात करूं हस्बैंड प्लस वाइफ की, तो हस्बैंड प्लस वाइफ की कंबाइंड एज कितनी होगी, हस्बैंड प्लस वाइफ क्या 50 ईयर्स होगी? सोच के देखिए क्या सही है, <laughs> बिल्कुल सही है। अब क्या दिया है, uh, at the time of their marriage, okay, at the time of their marriage थी इनकी एज 4 इयर्स अगो, तो आज इनकी भी 4 साल बढ़ गए होंगे और ये भी 4 साल बढ़ गए होंगे, तो प्रेजेंट इनकी जो एज होगी वो कितनी होगी? चलो इसकी बात अभी थोड़ी देर में करेंगे। The average of the family consisting of husband wife and child, so husband plus wife plus child कितनी होगी मेरे पास, यानी 3। During the interval is 20 years, तो ये 20 ईयर्स हो गए, तो ये कितना हुआ, husband plus wife plus child कितना हो गया, 60 ईयर। अब बेटा ध्यान से सुनो, अगर इनकी अभी ये 4 साल पहले की एज तो प्रेजेंट एज क्या होगी, 50, हस्बैंड भी 4 साल बढ़ा और वाइफ भी 4 साल बढ़ा, तो ये कितना हो गया, 58 ईयर्स डन। और अभी की जो एज है इन तीनों की वो 60 है, तो डेफिनेटली जो 2 ईयर बचे वो कहाँ से आए होंगे, वो 2 ईयर आए होंगे यहाँ से। Is that clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। तो 2 ही साल का इनका बेबी होगा। The average age, the average of 3 numbers is 135, तो A plus B plus C divided by 3 is equal to 135, तो A plus B plus C is equal to 405। The largest number is 195 and the difference of other, मैं मानता हूँ C is the largest number, C is equal to largest number, सी अगर लार्जेस्ट नंबर है तो A plus B plus one ninety five is equal to four zero five. So A plus B कितना हो गया बेटा, four zero five minus of one ninety five. So बेटा ये कितना हो गया, क्या दो सौ दस हो गया? बिल्कुल दो सौ दस हो गया। अगर ए प्लस बी मेरे पास दो सौ दस है, अगर ए प्लस बी अपने पास दो सौ दस है एंड डिफरेंस यानी ए माइनस बी कितना अपने पास बीस, तो आपसे क्या पूछ रहा है स्मॉलेस्ट नंबर, तो टू ए कितना आ गया मेरे पास दो सौ तीस, तो ए कितना आ गया एक सौ पंद्रह। सो अगर ए एक सौ पंद्रह आ गया तो ए प्लस बी कितना मेरे पास दो सौ दस है। सो एक सौ पंद्रह plus B is equal to दो सौ दस, सो बी कितना आ गया दो सौ दस माइनस एक सौ पंद्रह, वो कितना होगा मेरे पास दो सौ दस माइनस ऑफ एक सौ पंद्रह। तो बेटा ये कितना होगा मेरे पास, देखो जरा एट्टी फाइव और टेन नाइन्टी फाइव, तो option number B ninety five is the right answer. Is that clear? चलिए चलिए स्मॉलेस्ट पूछा था। Number three, the AVERAGE of three number is forty, यानी A plus B plus C by three is equal to forty, तो A plus B plus C हो गया one twenty. Done. The first number is twice the second number, इसका मतलब ए रेशो बी कितना दिया मुझे, and second one is thrice the third number, यानी ये कितना होगा वन बाई थ्री लगा लो, तो ये कितना होगा सिक्स थ्री एंड वन। डन। अब मेरे को क्या दिया, the difference of the largest and smallest is, इसका मतलब मैं बोलूँ ये सिक्स एक्स है, ये थ्री एक्स है और ये एक्स है, is equal to one twenty, छः तीन नौ एक दस एक्स, तो दस एक्स की वैल्यू कितना आ गई वन ट्वेंटी आ गई, तो एक्स यहाँ मेरे पास बारह हुआ, बिल्कुल बेटा बारह हो गया। तो मेरे से क्या पूछ रहा है वो स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट, यानी कितना हो गया फाइव एक्स, यानी five into twelve is equal to how much sixty. Option number D is the right answer. Clear? So that was very interesting question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। <coughs> A cricket batsman had a certain AVERAGE of runs for his 11 innings. मैंने माना आफ्टर 11 इनिंग्स उसकी AVERAGE x थी, तो रन्स इन 11 इनिंग्स वो कितने होंगे 11 इंटू एक्स होंगे, बहुत बढ़िया। In the twelfth inning he made 90 runs, तो runs after, runs after 12 inning वो कितना होगा 11x plus of 90। Is that clear? अब देखो सेकंड इक्वेशन यहां तक हो गया। Thereby his AVERAGE of runs decrease by 5 runs. Now AVERAGE after 12 innings पांच से डिक्रीज होगी, पहले x थी अब x minus पांच होगी, तो रन्स आफ्टर या रन्स इन 12 इनिंग बेटा वो कितनी होगी 12 इंटू ऑफ एक्स माइनस फाइव, तो ये भी 12 इनिंग की और ये भी 12 इनिंग की, तो बराबर कर दो ग्यारह एक्स प्लस नब्बे is equal to बारह into of x minus five, तो ये कितना होगा इलेवन एक्स प्लस नब्बे is equal to बारह एक्स माइनस ऑफ साठ। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से 150। इसका मतलब 11 इनिंग के बाद उसकी AVERAGE कितनी होगी बेटा 150, 12 इनिंग के बाद एक 5 और कम कर दो यानी 150 माइनस 5 कितनी हुई 145। तो option number C is the right answer. Done. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। If the AVERAGE of x and one upon x is n, यानी आपको क्या दे रखा है x plus one upon x divided by two is equal to m दे रखा है। Done. Then the AVERAGE of x square and one upon x square is, तो x plus one upon x कितना हो गया मेरे पास टू एम हो गया। तो स्केयरिंग बोथ साइड्स कीजिए तो x के x plus one upon x का होल स्क्वायर, क्योंकि मुझे पहले x plus one upon x तो चाहिए ना, is equal to m का होल स्क्वायर, तो x square plus one by x square plus two into x into one upon x is equal to four m का स्क्वायर। तो इसको काटिए ज़रा, तो ये कितना होगा बेटा x square plus one by x square plus two is equal to four m square. अब ध्यान से देखो x square plus one by x square is equal to क्या आ गया four m square minus of two. अब ध्यान से देखो बेटा, अब मुझे इस, किसके AVERAGE चाहिए, मुझे x square and one upon x square का AVERAGE चाहिए, वो क्या होगा x square plus one by x square addition और इनका नंबर ऑफ टर्म से डिवीजन। तो इसको सिर्फ क्या करना है डिवाइडेड बाय टू ही करना है मुझे। तो ये कितना हो गया four m square divided by two minus two upon two, तो आंसर कितना आ गया मेरा two m square minus one which is equal to option number C. Is that clear? तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ रहा हूं मैं। The mean of 50 numbers is 30, the mean of 50 number is 30, यानी मैं बात करूं सम कितना हो गया मेरे पास 50 मीन है और 30 से गुना करो गया 1500 हो गया। या इसको भी छोड़ो, later is were discovered that two entries were wrongly entered as, so minus eighty two और माइनस थर्टीन, ये कितना हो गया माइनस नाइन्टी फाइव। इसको भी अगर नहीं लोगे तो चलेगा। इंस्टेड ऑफ, और मुझे करना क्या था 28 प्लस 31, इसको छोड़ दो ऊपर वाले का, बहुत रामबाण तरीका है अपने पास abhipedia के पास। तो बेटा ये कितना हो गया, ये हो गया तीन दो पाँच आठ एक नौ, क्या ये 59 हो गया। तो अल्टीमेटली मेरे पास जो नेगेटिव डेप्थ है वो कितनी आई है, देखो अगर मैं साना जो छत्तीस आ गई, देखो क्या 36 आई है। इसका मतलब आपको अब क्या करना है, the mean of 50 number is 30, number कितने 50, इसका मतलब है 36 अब कितने नंबर्स में जाएगा 50 में, तो एक में कितना जाएगा 36 बाय 50, यानी कितना होगा ये 0.72। तो इतने से आपकी AVERAGE कम होगी, ये पहले AVERAGE कितनी 30, अब क्या होगी 0.72 से होगी कम, तो 29.28।
is the right answer. So that was very interesting question जो आपने भी की है। The AVERAGE weight of five percent sitting in a boat is thirty eight K G. मैं मानता हूँ A plus B plus C plus D plus E divided by five कितना मेरे पास, thirty eight K G. So A plus B plus C plus D plus E कितना हो गया, अठतीस गुना पाँच कितना हो गया, पाँच से पंद्रह, आठ पाँच चालीस, पाँच सौ नब्बे के जी। ठीक है, अब बोट भी है इनके साथ, यानी अब ए है प्लस बी है प्लस सी है प्लस डी है प्लस ई है प्लस बोट है, तो इनका कितना होगा सिक्स इंटू ऑफ फिफ्टी टू, यानी कितना होगा छः पंजा तीस, तीन सौ बारह। इनके इनका सबका कितना है बेटा एक सौ नब्बे प्लस बोट, ये है तीन सौ बारह। सो बोट का कितना हो गया मेरे पास तीन सौ बारह माइनस एक सौ नब्बे, तो ये कितना आ गया बेटा मेरे पास, आ, ये हो गया एक सौ बाईस के जी। Option number B is the right answer. Clear है? चलो <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ रहे हैं। A library has an AVERAGE number of five one zero visitors on Sunday and दो सौ चालीस ऑन अदर डे, यानी संडे को कितने पाँच सौ दस, अदर डे पे कितने बेटा दो सौ चालीस। Done. The AVERAGE number of visitors per day of a month thirty day beginning with Sunday. देखो संडे इसका मतलब पाँच संडे आएँगे, पाँच संडे आएँगे अगर संडे शुरू कर रहे हो तो पाँच संडे यानी पाँच गुना पाँच सौ दस, तो ये कितना हो गया आपके पास पच्चीस सौ पचास हो गए। डन। और पच्चीस ऑड डे होंगे, ऑड डे का मतलब जो संडे को छोड़ के, तो पच्चीस गुना दो सौ चालीस, ये कितना होगा, ये कितना होगा आपका छः हज़ार के राउंड कुछ होगा, छः हज़ार। तो टोटल विजिटर कितने हो गए भाई एट फाइव फाइव जीरो। तो AVERAGE निकालनी है, तो AVERAGE क्या होता है सम अपॉन नंबर। तो सम कितना होगा बेटा मेरे पास एट फाइव फाइव जीरो, और टोटल नंबर्स कितने हो गए थर्टी हो गए, तो ये कितना आएगा आपका two eighty five. Done. So answer is option number A. Done. Next question पे चल रहे हैं। The AVERAGE of five consecutive integer starting with m is n. देखो एक दो तीन चार पाँच, स्टार्टिंग विद एम, तो ये एम होगा, ये एम प्लस वन, ये एम प्लस टू। डन। तो ये AVERAGE भी होगी इनकी। What is the AVERAGE of six consecutive integer starting with m plus two, इसका मतलब यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। तो देखो अगर यहाँ से छह इंटीजर जाएँगे, एक दो तीन चार पाँच छः, आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि AVERAGE इनका नंबर होगा, तो ये कितना होगा m plus two, m plus three sorry, m plus four, m plus five, और मुझे एन के टर्म्स में आंसर दिया, तो ये कितना होगा आपके पास, ये होगा आपके पास एन, ये कितना होगा एन प्लस वन, और ये कितना होगा एन प्लस टू। तो आंसर कितना आएगा n plus one plus n plus two divided by two, तो it is two n plus three divided by two, so two n upon two plus three by two, तो answer is n plus Wait a minute, let me check it once again, क्योंकि सारे के सारे एन के टर्म्स में दिए हैं, तो टू एन प्लस फाइव और it's it has to be three starting with m plus two. So what is the the average of five consecutive integer starting with m is n. तो भाई ये नंबर मेरा एन होगा। डन। सो मुझे क्या बोल रहा है ये कि अब मुझे क्या करना है, टू एन, तो ये मेरे पास क्या होगा, सॉरी एन प्लस थ्री इनका चाहिए ना मुझे। ओ सॉरी यहाँ पे गलती होगी, मैं वही देख रहा था कि आंसर क्यों नहीं मैच कर रहा है मेरा। सो, मेरे पास जो वैल्यूज आएंगी वो कौन सी आएंगी बेटा, n plus two plus n plus three divided by two, तो two n plus five divided by three is the right answer, oh sorry divided by two, तो option number A is the right answer. Let us move to next next question. Eight consecutive numbers are given, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। If the average of the two that appear in the middle, तो इसका मतलब ये वाला नंबर तीन ये छोड़ दो, तीन ये छोड़ दो, तो इनकी AVERAGE कितने, छः है, तो लास्ट सेकंड नंबर ये और इससे पहले वाला ये, तो सॉरी उल्टा लिख दिया मैंने, ये जाएगा सात और ये जाएगा आठ। Done. Then the sum of eight given number is, तो ये कितना होगा नौ, ये होगा दस, ये होगा ग्यारह, तो छः पाँच चार। तो मुझसे क्या पूछ रहा है ये, then the sum of eight given number is, तो बताइए सम कितना होगा। देखो AVERAGE निकाल लें, AVERAGE होगा sum upon number of terms, तो AVERAGE कितनी होगी, AVERAGE होगी मेरे पास ग्यारह प्लस चार, सम निकालना है, और टोटल नंबर्स कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये ही दिए ही हैं। सो पंद्रह गुना आठ क्या एक सौ बीस आंसर है मेरा। वेट अ मिनट, क्या मैं कुछ गलत कर रहा हूँ? Let me check it once again. This question eight consecutive numbers हैं। ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, ये क्वेश्चन ऐसे नहीं करेंगे। देखो ये निकल गए नंबर्स की, नंबर्स की बात होगी, इसको ऐसे भी मत करो। देखो मैं बताता हूँ एक और तरीका इसको करने का, ऐसे मत कीजिए, यहाँ से थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो सकता है। देखो मेरे पास कुछ नंबर्स हैं, मैंने मान लिया भाई एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नंबर है, तो इनका सम कितना हो गया, आठ सात पंद्रह पाँच भी इक्कीस पाँच छब्बीस, छब्बीस चार तीन सात दोनों एक दस, तो छत्तीस यूनिट हो गया। मुझे इसका AVERAGE कितना दिया है, अगर मैं इसकी बात करूं मेरे पास AVERAGE कितना है इनका, मेरे पास अगर मैं इनकी AVERAGE करूं फोर प्लस फाइव है, नाइन यूनिट है। डन। अब अगर मैं आपसे बात करूं मिडल नंबर नाइन आ रहा है, तो अगर AVERAGE आपके पास सिक्स है, डन, AVERAGE आपके पास सिक्स है और सम क्या आपके पास बारह, उनका सम भी तो बारह होना चाहिए फिर, क्योंकि छः अगर दो नंबर हैं इनकी AVERAGE छः है तो छः प्लस छः बारह, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी आपके पास? हाँ जी, एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, यानी नौ की वैल्यू बारह दी हुई है, सो एक की वैल्यू कितनी हुई, बारह बटे नौ, चार बटे तीन। तो जो मेरा सम है वो भी क्या होगा, छत्तीस का चार बटे तीन होगा, छत्तीस गुना चार बटे तीन, बारह तीन छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस is the right answer. तो ये थोड़ा सा हटके क्वेश्चन था, इसको अच्छे से करेंगे। चलिए next question is the AVERAGE of P Q R is five years more than R, यानी P plus Q plus R divided by three is equal to R plus five. Done. यानी अगर मैं बात करूं P plus Q plus R is equal to क्या होगा मेरे पास, थ्री आर प्लस पंद्रह बोल सकता हूं मैं, बिल्कुल बोल सकता हूं। The total age of P O Q is, यानी पी प्लस क्यू कितना दिया मुझे बेटा, थर्टी नाइन दिए, सो ये कहता हूँ thirty nine plus R is equal to three R plus पंद्रह, तो ये कितना हो गया था पॉइंट्स में लग रहा है मुझे कुछ अठतीस बटा तीन समथिंग। सो ये मेरे पास कितना आ गया, पी प्लस क्यू थर्टी नाइन आ गया। सो, uh, अगर थर्टी नाइन है, so this has to be, चलो देखते हैं जरा। So two R is equal to thirty nine minus of fifteen. So ये कुछ गड़बड़ वाली बात लग रही है मुझे। यहाँ पे देखो जरा, क्या ये बिल्कुल सही है? बिल्कुल सही है। So P plus Q is equal to two R plus पंद्रह, और यहाँ से कितना P plus Q is equal to thirty nine. तो मुझसे क्या पूछ रहे थे, आर इज एज, तो आर की एज पूछ रहे हैं मुझसे, तो अगर इनको माइनस करता हूँ तो देखो कितना आएगा मेरे पास। दिस हैज टू बी, अगर इनको माइनस किया जाए, या देखो पी प्लस क्यू या P plus Q minus two R is equal to पंद्रह, पी प्लस क्यू कितना मेरे पास थर्टी नाइन दिए, माइनस पंद्रह is equal to two R, तो यहाँ से भी यही आ रहा है मेरे पास। तो ये कितना आ गया थर्टी फोर, आर तो यहाँ से सत्रह आ रहा है जो कि ऑप्शन में नहीं है। Let me check it once again, the statement को चेक कर लें बेटा एक बार, <coughs> कुछ ना कुछ गड़बड़ तो नहीं है, देखो एक बार प्लीज़। तो पी प्लस क्यू अगर मैं थर्टी नाइन रखता हूँ तो बारह तो किसी भी तरह से नहीं आ रहा मेरा, तो आर की सत्रह, या कोई और तो नहीं पूछ रहा मेरे से कि आर की जगह कुछ और पूछ रहा हो कि अगर आर की मैं वैल्यू यहाँ से ले लूँ, एक बार दोबारा देखो, P plus Q three R plus पंद्रह, wait a minute wait a minute wait, three R है ये, थ्री आर, एक मिनट इसको दोबारा देखें ज़रा।
चलो इस क्वेश्चन के बार फिर यहाँ से देख लेते हैं। देखो so P plus Q plus R is equal to three R plus पंद्रह, बिल्कुल टू आर ही आ रहा था मेरे पास तो। P plus Q plus R minus three R is equal to पंद्रह, तो P plus Q minus of two R is equal to पंद्रह आ गया। डन। मुझे क्या दिया, if the total age of P और क्यू इज थर्टी नाइन ईयर्स, तो P plus Q is equal to thirty nine years दिया है मुझे। डन। सो अगर मैं यहाँ पे पी और क्यू की एज डाल देता हूँ thirty nine minus two R is equal to fifteen, तो ये कितना आ गया thirty nine minus fifteen is equal to three R. तो क्या यहाँ पे कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक और इस ऑप्शन में कुछ बन नहीं रहा मेरे पास, तो देखें जरा thirty nine minus two R is equal to fifteen, oh sorry it has to be two R, शायद बन रहा है, मैं ही कैलकुलेशन मिस्टेक कर रहा हूँ। सो टू आर की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास, चौबीस, तो आर बिल्कुल सही बारह। मैं इसको शायद ज़्यादा डेप्थ में सोच गया, तो option number is the right answer. Clear. तो चलिए, the average salary per head of all the workers of an institute is sixty, the average salary of बारह ऑफिसर्स। देखो अगर मैं बात करूं बारह ऑफिसर्स की चार सौ है, डन, और रेस्ट की कितनी है छप्पन है, और ऑलराउंडर कितनी है साठ है, तो माइनस करो चार, इसमें मैंने लगा दिया एलिगेशन, ये कितना हो तीन सौ चालीस, तो ये कितना हो गया बेटा दो रेशो एक सौ सत्तर हो गया, यानी एक रेशो एट्टी फाइव। तो यहाँ पे ऑफिसर्स कितने बारह हैं, तो एक ही वैल्यू बारह, बारह गुना, तो पचासी गुना बारह देख लो कितना होता है, आठ सौ पचास प्लस एक सौ सत्तर, तो कितना हो गया one zero two zero. Option number D is the right answer. Clear. So चलिए थैंक यू, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, बाय बाय, थैंक यू।